नमस्कार, मैं Anju Sharma आपके सामने स्मृति नामक पाठ लेकर उपस्थित हूँ। आज का हमारा पाठ है स्मृति और लेखक हैं इसके श्री राम शर्मा। ये पाठ लेखक की बचपन की स्मृति से जुड़ा हुआ है कि बचपन में उनके साथ जो घटना घटी थी उसके बारे में लेखक बताना चाहते हैं। ये बात है 1908 की, सर्दियों के दिन थे, दिसंबर जनवरी का महीना था। बाहर कड़ाके की ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही थी और लेखक अपने छोटे भाई के साथ और मित्र मंडली के साथ झरबेरी के बेर खाने में व्यस्त थे। झरबेरी एक जंगली बेर का नाम है, तो झरबेरी के वहाँ से वो बेर तोड़ तोड़ कर खा रहे थे और आनंद ले रहे थे, खेल कूद रहे थे। उसी समय वहाँ पर उन्हें बुलावा आया उनके भाई साहब का। अब भाई साहब से वो बहुत डरते थे। रास्ते में वापस आ रहे थे, लेकिन मन में भाई साहब का डर बैठा हुआ था कि ना जाने किस अपराध में उन्हें मार पड़ जाए। अब भाई साहब से पिटाई के डर में वो चलते चलते घर पहुंच गए। जब घर पहुंचे तो वहां पर आंगन में भाई साहब चिट्ठियां लिखने में व्यस्त थे। तो उन्हें वहां देखकर उनका मन का डर थोड़ा सा कम हुआ कि चलो शुक्र है, मार तो नहीं पड़ेगी। जब वो अंदर गए तो उनके भाई साहब ने उन्हें कहा कि उन दोनों को भाई साहब की चिट्ठियां लेकर मक्खनपुर डाकखाने में जाना था, उन चिट्ठियों को पोस्ट करने के लिए, डाक से भेजने के लिए। दोनों खुश हो गए, लेकिन ठंड इतनी ज़्यादा थी कि हड्डियां तो क्या, मज्जा भी बहुत ठंड से कांप रही थी। मज्जा होता है हड्डियों के अंदर जो तरल पदार्थ होता है, यानी बोन मैरो जिसको बोलते हैं वो, तो ठंड इतनी ज़्यादा थी। दोनों भाइयों ने अपनी अपनी धोतियां पहनी, कुर्ता पहना, सिर पर टोपी लगाई और एक हाथ में बबूल का डंडा लेकर दोनों वहां से निकलने लगे उन चिट्ठियों को लेकर। तभी माँ ने थोड़े से भुने हुए चने एक धोती में बांधकर उन्हें दे दिए। कुर्ते में जेब नहीं थी तो लेखक ने क्या किया, उन चिट्ठियों को टोपी में डाला और सिर पर रख लिया और कान में भी ठंड से बचने के लिए धोती बांध ली दोनों ने और चल पड़े।
रास्ते में एक सूखा कुआं पड़ता था। जब दोनों वहां पर पहुंचे तो लेखक को शरारत सूझी, क्योंकि लेखक की टोली जब school से वापस घर की तरफ आते, मक्खनपुर वो लोग पढ़ने के लिए जाते थे, तो जब मक्खनपुर से वापस घर लौट रहे होते तो उस कुएं में पूरी की पूरी उनकी टोली क्या करती थी, पत्थर उस कुएं में फेंकती थी, ढेला फेंकती थी वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर एक सांप रहता था। सूखा कुआं था, पानी उसमें नहीं था, वो सांप वहाँ था। जब कोई ढेला मारता था सांप को तो सांप अंदर से फुसकार उठता, उसकी आवाज़ निकलती थी। तो सभी उस बात का मज़ा लेते थे। अब बच्चे करते ही ऐसी शरारतें आते जाते, कभी पत्थर को पाँव पाँव से आगे कर दिया, कभी कोई फल पेड़ से तोड़ लिए या किसी को तंग कर दिया। इसी तरह से उन बच्चों की टोली भी आते जाते उस कुएं में पत्थर फेंका करती थी। ये उनका रोज का क्रम था। अब लेखक को वो बात याद आ गई और आदत से मजबूर उसने वहां से एक ढेला उठाया और कुएं में फेंक दिया। उसी समय अनायास लेखक का दूसरा हाथ अपनी टोपी पर चला गया। टोपी एक साइड को खिसकी और उसके अंदर जो चिट्ठियां थी वो लहराती हुई कुएं में। अब लेखक की तो जान निकल गई, उसे ये ध्यान नहीं रहा कि उसने जो ढेला मारा वो सांप को लगा या नहीं। लेकिन जैसे ही चिट्ठियां गिरने लगी उसने पकड़ने का प्रयास किया, लेकिन वो हवा में लहराती हुई सीधी कुएं में जा पड़ी। अब लेखक को काटो तो खून नहीं, इतना उसको रोना आया, इतना वो डर गया कि अब क्या किया जाए। दोनों भाई कुएं के पास बैठकर जोर जोर से रोने लगे, क्योंकि चिट्ठियां गिर चुकी थी। अब उनके पास दो ही विकल्प थे, या तो वापस घर चला जाए, अगर घर जाते हैं तो भाई साहब की मार का डर कि उनकी चमड़ी भी उधेड़ दी जाएगी, और अगर नहीं जाते हैं या झूठ बोल देते हैं घर जाकर तो पूरी उम्र उस झूठ का बोझ अपने दिल पर रखकर जीना पड़ेगा, जो लेखक को गवारा नहीं था, क्योंकि लेखक कभी झूठ नहीं बोलता था। अब करे तो क्या करे, लेकिन लेखक को अपने डंडे के ऊपर विश्वास था, क्योंकि उसी बबूल के डंडे से लेखक ने बहुत से सांपों को मारा था। लेखक को विश्वास था कि वो कुएं में जाएगा और डंडे से सांप को मारकर चिट्ठियां ले आएगा। उसने यही सोचा। अब निर्णय लिया कि उसे कुएं में उतरना ही पड़ेगा। उन्होंने क्या किया, पांचों धोतियां एक के बाद एक अच्छी तरह से बांधी और उसकी बड़ी सी रस्सी बना ली। अब आप सोचेंगे कि पांच धोतियां कैसे हुई, कैसे हुई पांच धोतियां, सोचिए इस बारे में, और इसके बारे में हम बताएंगे आपको हमारी अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।